गुट मॉर्निंग दोस्तों जहिन दोस्तों मैं नितुराय ठाकुर स्वागत करती हूँ आप सबका अपने यूटूब चैनल फोजी वाइफ हाड लाइफ में कैसे हैं दोस्तों आप सब लोगों के कृपा से मैं भी एक दम अच्छी हूँ मस्त हूँ और चलिए सुरवात करत अब ही जो है मैं नहाधो की तैयार होगी हूँ दादी आने वाली है कुछ खाना तो पहले रडी कर दिया था आप लोग देखे यह मीनी ब्लॉग में और अभी दादी जो है नहाने जाने वाली है तो उनके नहाते मतलब नहा कर आने से पहले मुझे जो है आलू की खटी सब आपजी बनानी है बंडारे वाली और आलू टामाटर की और चावल कढ़ी बनाना है तो सब कुछ मैं बिदावट लहसुन प्याज बनाऊगी ताकि मैं अपने काना को भी खिला सकू और देर बिल्कुल नहीं करेंगे चलिए जल्दीश चलते हैं और आपको अपना चना दि Québec ना बड़ा बड़ा अंखरत उचिन देख है कि देख रहे हैं आप किटना hebय है हुआ है वाउ तो यह हमारा देशी चना था और मूं का डाल था तो रेडी हो गया है इससे हम अभी खाएंगे और पहले चलते हैं जल्दी जल्दी काम कर ले काम बहुत जादा है तो बीच में खा पी ले उसके बाद काम करते हैं तो मैं यहां पर आ गई हूँ खाना बनाने के लिए सुबह कानास्ता में बना चुकी हूँ रोटी और सबजी बट सुबह रोटी बनाई थी और पनीर के सबजी बनाई थी अभी जो है आप लोग को पता हिए कि तड़ी बना रही हूं और काना को मैं एक बार भोग भी लगा चुकी हूँ उनको दूद पिला चुकी हूँ अच्छे से सब कुछ हो गया है काना का यह दूसरा उनको भोग लगाऊंगी तो यह हमारा रोज का होता है चार बार तो कंफर्म होता है मुझे काना को खिलाना पिलाना होता है चार बार प्लस सुलाना होता है खिलाना होता है स पूरी सेवा करती हूं जितना हो सकता है मुझसे और जब बच्चे की तरप आप करते हो तो अपने आप ही आप सब कुछ करते हो जैसे पने मेरे खाना खाने जा रहा है आज मैया ने क्या बनाया है क्या बनाया है काना से लिए कढ़ी है बड़े हैं चावल है पापड़ है अलेवा आज तो खाना को बहुत अच्छा खाना बनाए खाने के बाद खाने का कुछ ही हाल हुआ है यह पापड़ का हाल हुआ है काना नहीं खाना हमारा खा दिया है तो किचन का सारा काम फिनिस करके बरतन भी धुल लिया मैंने लाश्ट में सारा टोटल काम हो गया है अब आगे हूँ थोड़ा से रिष्ट करूंगी और देखते हैं तो कांटीनियू आप लोग बने रहेगा ओके तो साम हो चुकी है और मैं बना रहे हूं आलू की खट्ट पहली बार नुखाए अलू के खट्टी सब्जी पहली बार नुखाए अलू के खट्टी सब्जी पहली बार नुखाए बंडारा वाली रवा अभी नाग खाई लोग पर लब ये बारा हम बनावाता नी तो पहले बेरी नुखाए दादी सुरु सुरु में तीवी देखती मैं मेरे शादु इसकता है तो हम उसको बलते है ए ठलाना वो हुआ देखा कोई से दवर के आवा था मारी मारी हुआ मारी और कोई ज़ते जाना आता रहा जाना छी छी आतो को हुआ हा सब्सक्राइब आतो हम सूर सलवार पहनते हैं तो हमको भी बोलते हैं घागरा पहिन-पहिन के भूमात आलो आजी सार्थी है साड़ी पहिन करहो हमी साच और बड़ा दुलहन की तरह साजिल्हाच आजी सुरु सुरु में तरहते रहने हैं तो यह आलो की खटी सब्जी जो है ना दादी को आज बहुत ज्यादा पसंद आए थी यह इधर ज्यादा नहीं बनता है यूपी में बहुत ज्यादा बनता है तो आलो मैंने फ्राई करके निकाल लिया अच्छे से और आलो को थोड़ा ज्यादा मसलते हैं और टामाटर का हमने ग्रैवी तयार किया था तो उसमें थोड़ा सा द्रव डाल दिया था बस सिंपल से बनके तयार होती है मसाले में थोड़ा सा घरम मसाला थोड़ा सा चाट मसाला दोस्तों बात कैसे हैं आपसो अच्छे हैं ना अच्छा रहना भी चाहिए और कल जोए मैं काम करके इतना ज्यादा थग गए थी बहुत ज्यादा थग गई थी तो ब्लॉक सूट आगे नहीं कर पाये थे और आज भी जो है अभी सारा काम फिनिस हो चुका है सब कुछ हो चुका है और अभी मैं फ्री हुई हूई हूँ लेकिन कुछ तबियत मेरे ठीक नहीं है तो बात अभी आप लोगों से नहीं कर पाएंगे थोड़ा आराम मिलेगा उसके बाद हम आप लोगों से बात करेंगे और मिलेंगे ओके कुछ बात करनी है आप लोगों से चले फिर वेट कीजिएगा आती हूं भी मिलते हूं आप यहां पर ना हम दादी को एक बार फिर से दोखे के साथ पनीर की सबजी पनीर की बुझीया लाएं खाने के लिए बोले दादी आलू और टमाटर की हैं देखते दादी क्या गरती है पैचा पीएं की नहीं काथि के हो आलू के या टमाटर के होई हुँ हुँ हुच्छे ना के हो आलू टमाटर हो आलू टमाटर हो आलू टमाटर दाल दाल ले बनी जर्ड़ा को जर्ड़ा को जर्ड़ा तो दोस्तों दो पहर में आप लोगों से बोली कि थोड़ा सा आराम मिल जाएगा तो मैं आप लोगों से मिलूंगी बट आराम मुझे कोई कहां मतलब आराम मिला हिं नहीं बस साम को काम करना होता है तो किसी तरह काम करनी के लिए मैं उठी काम की और दादी को जो है चुपके से आप लोगों देखे पनीर बिल्कुल टच भी नहीं करना चाहती है तो पनीर की भुजिया थी और दाल का पराठा था चटनी था तो मैंने दादी को खाना होना खिला दिया खुद भी सब हम और ननत जी पापा सब लोग मतलब खा चुके हैं और अब चल रहे हैं आराम करेंगे आप लोग से बोल क्यों खराब लगेओ क्षा पर तो कुछ है पर खार इक अंदर से असा लग रहा है थरो ही बुछार लागए है तो शेख़ें हो आप लोगोशे नेक्ट ब्लॉग में अमधर तब तक के लिए आपसए अपना अच्छे सिख्यार नगिए पर इसरेग अच्छे बाश्त मुлен तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए जैहिन बंदे महात्रा